Welcome back to Acme Collins School and आज का जो हमारा टॉपिक है, सरकारी नौकरी के लिए कौन सा Computer Certificate चाहिए? ओके वैसे तो आप देखेंगे कि सरकारी नौकरी के लिए ही नहीं, बल्कि मोस्टली जितने भी एम्प्लॉयमेंट्स हैं, जितने भी जॉब्स हैं, सभी के लिए एक Computer Certificate होना ज़रूरी है। ओके इट्स नॉट अबाउट कि आपके पास Certif computer certificate होना चाहिए, इट्स अबाउट कि आपके पास उसकी नॉलेज भी हो। सो, सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन से ऐसे सेक्टर्स हैं जिनके अ, जिनके लिए हमें Computer Certificate चाहिए होता है। ओके अ, हम यहाँ पे बात करेंगे govt jobs के पर्सपेक्टिव से एंड सेकंड हम प्राइवेट सेक्टर्स को भी इंक्लूड करेंगे यहाँ पे। सो लेट्स सी कि जो सेक्टर्स होते हैं वो बैंक का सेक्टर्स होता है, पब्लिक सेक्टर्स होता है, प्राइवेट सेक्टर्स होता है, स्टेट गवर्नमेंट होती है, स्टेट गवर्नमेंट के अंदर जो जॉब्स होती हैं वो, सेंट्रल गवर्नमेंट्स के अंदर जो जॉब्स होती हैं उसके लिए भी। तो इन सभी सेक्टर्स के लिए हमें Computer Certificate चाहिए होता है। ओके, मैंने यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर्स को भी इंक्लूड कर दिया है। ओके, अब बात करते हैं क्या कि इन सेक्टर्स में Computer Certificate तो चाहिए ही होता है, लेकिन वो कोर्सेज कौन-कौन से होते हैं जिनको हमें करना चाहिए so as to we can apply for this government job. ठीक है, आपने कभी भी देखा होगा जब आप जॉब्स के लिए अप्लाई करते हैं या एप्लीकेशंस फिल करते हैं तो नोटिफिकेशन में कहीं मेंशन होता है क्या कि आपके पास कंप्यूटर नॉलेज होनी चाहिए, राइट? आपने ज़रूर देखा होगा जब जब भी आपने एप्लीकेशंस फाइल करी होगी, ठीक है, तो आपने ज़रूर देखा होगा नोटिफिकेशन में। तो वो बेसिकली आपसे पूछ रहे होते हैं कि आपके पास कंप्यूटर की नॉलेज है या नहीं है। बेशक अगर आपके पास कंप्यूटर की नॉलेज है, लेकिन अगर आपके पास उसका सर्टिफिकेट नहीं है तो आप जो है उसको उस स्किल को शोकेस नहीं कर सकते। उस स्किल्स को आप मतलब नहीं ये बोल सकते कि लाइक लाइक मेरे पास ये स्किल्स है, क्योंकि गवर्नमेंट्स को या फिर किसी भी संस्था को एक एक रिजल्ट चाहिए होता है, एक सर्टिफिकेट चाहिए होता है, जिससे कि वो ये वेरीफाई कर पाए कि आपके पास ये स्किल्स जो है वो वाकई में है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं कौन-कौन से कोर्सेज यहाँ पे जो हम कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहला कोर्स है यहाँ पे आपका, वो है बेसिक Computer Course. अब बेसिक Computer Course बहुत ही बेसिक कोर्स होता है, इसमें कंप्यूटर फंडामेंटल्स के बारे में एंड बेसिकली सॉफ्टवेयर्स के बारे में आपको सिखाया जाता है। ओके, तो जो सॉफ्टवेयर्स आप सीखेंगे, let's say M S Office, जो कि एक बेसिक एप्लीकेशंस है, ठीक है, एंड ये आपकी हेल्प करेगी आपके जॉब्स में। ओके, तो ये बेसिक कुछ सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो कि आप बेसिक Computer Course के अंदर सीखते हैं। ओके, इसकी ड्यूरेशंस की अगर बात करें तो ड्यूरेशन जो है इसकी वो होती है आपकी थ्री मंथ्स की। ओके, थ्री मंथ्स यानी तीन महीने का ये बेसिक कोर्स है, जिसको आप इजीली कर सकते हैं। और आपको इसके लिए कहीं ऑफलाइन में नहीं सीखना, आप ऑनलाइन भी सीख सकते हैं और ऑनलाइन इसको कंप्लीट कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं आपका नेक्स्ट जो कोर्स है that is diploma in computer application, जो कि एक डिप्लोमा कोर्स है कंप्यूटर एप्लीकेशंस में। यहाँ पे बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर यानी फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर एंड साथ में जो एम एस ऑफिस की जो एप्लीकेशंस हैं एंड अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर्स हैं वो आपको सिखाए जाते हैं। ओके, प्रैक्टिकल यूजेस। इसकी जो ड्यूरेशंस होती है कोर्स की वो आपकी सिक्स मंथ्स की होती है, ठीक है, यानी सिक्स मंथ्स में आप इसको कंप्लीट कर सकते हैं and you can get certificate, ठीक है। जो सर्टिफिकेट आपको मिलता है, रिसीव होता है सभी कोर्सेज का, वो गवर्नमेंट अप्रूव्ड होता है, ठीक है। यानी कुछ किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जब आप अप्लाई करें, whether you apply for state government and private sector और पब्लिक सेक्टर और बैंक, आप uh, जो है इसको वेरीफाई कर सकते हैं। एंड इवन आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन है, जिस भी डिपार्टमेंट में आप अप्लाई कर रहे हैं, वो डिपार्टमेंट भी इसको ईजिली वेरीफाई कर सकता है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं आपके आपका जो कोर्स है वो है post graduate diploma in computer application, that basically P G D C A course, ठीक है। और इसकी जो ड्यूरेशंस होते हैं आपकी that is one year, one year का ये आपका कोर्स है। एंड इसमें जो है ये जो कोर्स आप है इग्नू से भी कर सकते हैं, इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी, वहाँ से भी आप इसको कर सकते हैं, एंड इसको आप Acme Collins School से भी कर सकते हैं। ओके, डिफरेंस यहाँ पे सिर्फ ये होगा कि आपको जब आप इग्नू जाएंगे तो वहाँ पे आपको जो है एग्ज़ाम देना होगा, ठीक है, एंड उसके बाद आप इसको करेंगे। और वो जो आपका कोर्स होगा डिस्टेंस मोड से होगा, ये आपका जो है ऑनलाइन मोड से होगा। ओके, राइट। नेक्स्ट जो कोर्स है आपका that is diploma in computerise financial accounting. It is specially for the for for the accounting courses, ठीक है, और वो भी उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि बैंकिंग सेक्टर्स में प्रिपरेशंस कर रहे हैं, वो इस कोर्स को कर सकते हैं, क्योंकि बैंकिंग की कुछ जो बैंकिंग के जो कुछ सॉफ्टवेयर होते हैं, आ, मैं यहाँ पे ये नहीं कह रहा कि बैंकिंग के जो सॉफ्टवेयर होंगे वो अकाउंटिंग के सॉफ्टवेयर जो इस कोर्स में आप सीखेंगे वो सिमिलर होंगे, बट जो बेसिक टर्म्स होती है अकाउंटिंग की वो सेम रहेगी। ओके, बाकी हर एक बैंकिंग के सॉफ्टवेयर जो होते हैं वो अलग-अलग होते हैं, डिपेंड करता है bank to bank. Okay, and इस कोर्स की जो ड्यूरेशंस होती है वो आपकी होती है सिक्स मंथ। अगर इस कोर्स में मैंने कोई भी टॉपिक कवर नहीं किया है अच्छे से और सही से, तो प्लीज़ कमेंट, मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको बता दूंगा। ओके, नाउ ये क्वेश्चन आता है कि इस कोर्स को हम कहाँ से करें।
ओके, सो बेसिकली आप इस कोर्स को Acme Collins School की वेबसाइट से कर सकते हैं। यहाँ पे सर्च का हमारे पास ऑप्शन आता है और जो भी कोर्स आप करना चाहें, वेदर इट इज़ डीसी और बेसिक, तो आप उसको यहाँ से कर सकते हैं। कोर्स करने का बेनिफिट ये होता है क्योंकि कोर्स ऑनलाइन होता है तो आप अपने टाइम के अकॉर्डिंगली इसको स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद में आपका एक बेसिक एग्ज़ाम होता है जो कि ऑनलाइन होता है, जो आपको एग्ज़ाम देना होता है। एंड जैसे ही आप एग्ज़ाम्स कंप्लीट करते हैं, एग्ज़ाम देते हैं, you will be able to have your certificate, और सर्टिफिकेट आपका बाय पोस्ट जो है वो कुरियर कर दिया जाता है आपके रजिस्टर एड्रेस पर, राइट।